हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। हम आज animal kingdom के कुछ सवाल करेंगे, सौ सवाल लगभग हम करेंगे। इससे पहले भी हमने सौ सवाल इसके किए थे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप जो ऊपर आई बटन देख रहे होंगे वहाँ पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो उसको भी ज़रूर देख लेना, इसको ज़रूर देख लेना। तो सौ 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 सवाल करके हम वीडियोज़ बनाएंगे लगातार GIC तक, और साथ ही साथ कुछ और पॉइंट वाली वीडियो मैं आपको देता रहूँगा। तो करते हैं शुरू। इससे पहले के सौ सवाल देखने के लिए आप ज़रूर जाकर के डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का लिंक देख लेना। तो अब हमारा सवाल है नंबर एक सौ एक और लिखा है कि in paramecium the phenomenon of cyclosis is associated with. Paramecium में जो साइक्लोसिस का फिनोमिनन होता है वो किससे संबंधित होता है? तो ध्यान रखना जी, वो डाइजेशन से संबंधित होता है। ये इंपॉर्टेंट सवाल है। नेक्स्ट है regarding the conjugation in paramecium which of the following statement is true. Regarding the conjugation in paramecium which of the following statement is true. ध्यान रखना है, पूछा है कि कॉन्जुगेशन के हिसाब से पैरामीशियम में कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। तो आपको ध्यान रखना है, सीधा सीधा हमें याद करना है कि भाई जो चार न्यूक्लियस होते हैं माइक्रो न्यूक्लियाई बनते हैं, उनमें से तीन जो है वो आपके डीजनरेट हो जाते हैं। तो ये पॉइंट आपका डायरेक्ट पूछा जाता है, ध्यान रखना। चार माइक्रो न्यूक्लियाई बनते हैं, उनमें से तीन आपके डीजनरेट हो जाते हैं। ये सवाल इसका आंसर ये होगा। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन। ये थोड़े से मैंने इनको मार्क किया है, तो ये सवाल थोड़े से अलग लेवल के सवाल हैं, मतलब ये आने में रेयर केस है और आ जाएँ तो फिर होंगे नहीं, तो ऐसा है। सवाल आएगा silver line system is associated with. Silver line system आपका किस चीज़ के साथ एसोसिएट होता है? तो पैरामीशियम के साथ एसोसिएटेड होता है सिल्वर लाइन सिस्टम, एक तो ये याद रखना है। नेक्स्ट जी एम्फीमिक्सिस, जब भी कभी ज़्यादातर मैंने देखा है पैरामीशियम का सवाल आता है तो आपके पेपर में यही आएगा, amphimixis in paramecium involve. Paramecium में एम्फिक्सिस मिक्सिस जो होती है वो क्या इन्वॉल्व करती है? तो उसमें होता यह है कि आपके जो दो न्यूक्लियस होते हैं वो आपस में फ्यूज़ करते हैं, ठीक है। एम्फी का मतलब बोथ और, अ, मिक्सिस का मतलब, अ, मतलब मिलना। तो वहाँ पर आप देखोगे कि जो आपके माइक्रो न्यूक्लियाई होते हैं वो आपके क्या करते हैं, फ्यूज करते होते हैं जो उनके, अ, न्यूक्लियस होते हैं। जैसे कि, अ, जो प्रो न्यूक्लियस होता है एक का मतलब मेल का और फीमेल वाले के साथ में जब फ्यूज करेगा तो उसको हम बोलते होते हैं एम्फीमिक्सिस। और ये इतना ज़्यादा करके सवाल पेपर में पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ध्यान रखना। तो आंसर इसका ये होगा। ये स्टेटमेंट आप ज़रूर याद कर लेना, बहुत बार आता है पेपर में ना, कई बार ये स्टेटमेंट क्वेश्चन बनता है, कई बार ये ऑप्शन बनता है। नेक्स्ट है जी mode of intake in paramecium. तो पैरामीशियम में खाना लेने का तरीका जो है वो होलोजोइक होता है। नेक्स्ट है जी which of the following help in anchorage and defence of paramecium. तो भैया देखो ध्यान रखना, ट्राइकोसिस्ट होता है, निमेटोसिस्ट आपका सिलेंट्रेटा में मिलता होता है, ठीक है ना। तो ये ट्राइकोसिस्ट आपका यहाँ पर एनकरेज और डिफेंस करने का ऑर्गन होता है, तो ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट सवाल है बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट है हेट्रोमॉर्फिक न्यूक्लियाई आर इन। तो हेट्रोमॉर्फिक न्यूक्लियस कहाँ मिलते हैं, ये सवाल बहुत बार आता है। जो पैरामीशियम होता है उसी में आपके दो तरह के न्यूक्लियस मिलते होते हैं, माइक्रो और मैक्रो, तो ये भी सवाल पूछा जाता है। नेक्स्ट है साइटोपाइज क्या है? तो साइटोपाइज भाई साहब पैरामीशियम में होता है, जहाँ से आपका जो वेस्ट होता है वो बाहर निकलता होता है, वो वाला पॉइंट होता है जहाँ से बॉडी वेस्ट बाहर निकलता है, उसको साइटोपाइज कहते हैं। नेक्स्ट है endomixis of paramecium is a phenomenon related to. तो रिप्रोडक्शन से रिलेटेड ये फिनोमिनन होता है जो कि आपका पैरामीशियम में मिलता है।
In paramecium both contractile vacuole, देखो पैरामीशियम में क्या लिखा है, देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि पैरामीशियम के अंदर दो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल हैं। आपको एक तो ये पता होना चाहिए कि भाई पैरामीशियम के अंदर दो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होती हैं। दूसरा आपको पता होना चाहिए कि जो पीछे वाली कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होती है वो ज़्यादा तेज़ी से आपकी कॉन्ट्रैक्ट करती है as compare to the, uh, previous, आगे वाली जो होती है उससे ज़्यादा तेज़ी से कॉन्ट्रैक्ट करती होती है, ठीक है। तो यहाँ ध्यान रखना ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट है जी some individual of paramecium have special granules like kappa particle. देखो यार कप्पा पार्टिकल का सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आता ही है, ठीक है। तो ये ऐसा होता है कि कुछ आपके टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस करने वाले पैरामीशियम होते हैं जो दूसरे नॉर्मल वाले होते हैं उनको मार देते होते हैं। इनके पास कप्पा पार्टिकल्स होते हैं, दे will secrete पैरामीसिन नाम का एक कंपाउंड बनाते हैं जिसकी वजह से ये दूसरे को जो नॉन किलर स्ट्रेन्स होते हैं उनको मार देते हैं। तो ये पूछा गया है कि कौन सा कंपाउंड इनके पास होता है, आप ध्यान रखोगे इनके पास जो है वो पैरामीसिन नाम का कंपाउंड होता है। नेक्स्ट है sleeping sickness in man is caused by the, sleeping sickness आपका किससे होता है, तो यह ट्रिपेनोसोमा से होता है। इसमें एक सवाल आप ध्यान रखना, अगर ये पूछा जाए कि अमेरिकन किससे होता है तो आप बताओगे क्रूजी से होता है। अगर आप अफ्रीकन पूछे तो आपका गैम्बियंस से होता है। चागास डिजीज़ के नाम से पूछेंगे तो वो अमेरिकन होता है, चागास डिजीज़ पूछा तो अमेरिकन होता है, ठीक है। नेक्स्ट है conjugation help in paramecium in, paramecium किसमें मदद करता होता है कॉन्जुगेशन तो सभी कामों में, रिजुविनेशन में, हेरिडिटी वेरिएशंस में, न्यूक्लियर रीऑर्गेनाइजेशन में, तीनों में मदद करता है। कभी कभी ये सवाल अलग से आ जाए तो ध्यान रखना, तीनों ऑप्शन आपको लर्न कर लेने चाहिए। नेक्स्ट है which disease caused by the leishmania, कौन सी बीमारी लेशमानिया कोज करता है, तो सबको पता है लेशमानिया जो है वो काला आजार कोज करता होता है, जिसका वेक्टर होता है sand fly. Glossina palpalis is a vector of, देखो ये आजकल क्या कर रहे हैं, बायोलॉजिकल नाम इसका जानबूझकर पूछते होते हैं। तो ग्लोजिना पैल्पलिस जो है वो आपका सीसी फ्लाई का नाम होता है, तो ये ध्यान रखना। और ये स्लीपिंग सिकनेस कोज करता होता है, ठीक है, क्योंकि जो ट्रिपैनोसोमा होता है उसका वेक्टर जो है वो सीसी फ्लाई होती है, सीसी फ्लाई का बायोलॉजिकल नाम होता है ग्लोजिना पैल्पेलिस। इसी तरह सैंड फ्लाई जो होती है उसका वेक्टर जो होता है वो आपका होता है, अ, वो क्या बोलते हैं उसको, फ्लियोबोटोमस, ठीक है। नेक्स्ट है malarial fever is caused by the toxic substance, तो मलेरियल फीवर जो है वो हीमोजोइन होता है, इसकी वजह से होता है। ठंड लगती है, जो आपको शिवरिंग होती है, कंपन होती है, कांपते हैं, वो सब इसी की वजह से होता है। पूछते हैं शिवरिंग एजेंट कौन सा होता है। मैच करना है लिस्टों को भैया, देखो ये वही है सवाल के ए के साथ, मतलब इसके साथ में मैच करना होता है। तो जैसे यहाँ लिखा है कि भाई लिस्ट में blood dysentery, filaria, hydatid disease, तो यार ध्यान रखना कि जैसे पूरा ऑप्शन नहीं दिख रहा है, एक सेकंड देख लेते हैं। अ, जैसे फाइलेरिया है तो फाइलेरिया में आपका बुचेरिया आएगा, जैसे काला आजार दिया है डी, तो काला आजार में आपका लशमानिया आएगा, और ये आपका जो हाइडेटिड डिजीज़ दिया है इसमें आपका आएगा क्या बोलते हैं उसको, अ, ये, अ, तो जैसे डाइसेंट्री है तो डाइसेंट्री आपको पता ही है एंटामीबा से होती है, और हाइडेटिड डिजीज़ जो है वो आपकी इकिनोकोकस से होती है, ठीक है ना। नेक्स्ट है हमारा सॉरी। नेक्स्ट है हमारा which of the following is called grand old man of intestine. तो यार इसको पता होना चाहिए आपको, गियार्डिया को बोलते हैं ये grand old man of intestine. Which of the following is the causative agent of African sleeping sickness. तो अफ्रीकन कहा है तो ध्यान रखना आपका, ये पॉजिटिव एजेंट वैसे गलत पूछा है, वेक्टर पूछा, वेक्टर पूछते तो सही होता। तो ग्लोजिना पेल्पेलिस है यहाँ तो। Indicate the wrong match in the following, तो रॉन्ग मैच आप मार्क कीजिएगा। तो देखो जो गलत है, जैसे एंडोमिक्सिस है वो पैरामीशियम में होती है, आपको पता ही है। युगलिना में मिक्सोट्रॉपिक होती है, ये ध्यान रखना आप। हाइड्रा आपका निमेटोसिस्ट रखता है, तो मोनोसिस्टिस आपके स्लीपिंग सिकनेस नहीं करता, यही गलत है। नेक्स्ट है जी ague fever is cause by the, तो आपका प्लाज्मोडियम वाइवेक्स जो है ये कॉज करता होता है। ये सवाल आ सकता है, आप पेपर में देख लेना। Which one the following human disease is not transmitted by the female Culex mosquito. तो भैया फीमेल क्यूलेक्स मॉस्किटो जो बीमारी नहीं फैलाता है वो कौन है, तो वो कौन सी बीमारी है आपकी, डेंगू फीवर है। डेंगू के लिए आपका एजीज एडीज एजिप्टी होता है। फिर भी आप तीनों नाम आप ध्यान रखना, एंसेफलाइटिस, एलिफेंटिसिस और येलो फीवर, ये तीनों के तीनों बीमारी आपकी क्यूलेक्स मॉस्किटो कोज करता होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है dengue fever is spread by the following. तो आपको पता ही है डेंगू किससे होता है, एडीज एजिप्टी से होता है, ये सबको पता होता है। नेक्स्ट सवाल है हमारा which of the following insect transmit the Chagas disease. देखो मैंने कहा था आपको चागास डिजीज यार अमेरि-, उसको अमेरिकन स्लीपिंग सिकनेस को बोलते हैं। तो अगर ये अमेरिकन स्लीपिंग सिकनेस पूछा गया तो ट्राइटोमा बग होता है, ट्राइटोमा बग इसका पॉजिटिव एजेंट होता है, वेक्टर होता है। African sleeping sickness in man is caused by the African पूछा है तो आपको ध्यान रखना है ये गैम्बियंस होगा इसका आंसर। अमेरिकन पूछते तो इसका आंसर क्रूजी होता। नेक्स्ट है जी क्वार्टन मलेरिया किससे होता है, तो ये थोड़ा टफ सवाल है, ध्यान रखना, ये अजीब सवाल है, कई बार आ जाता है। तो क्वार्टन पूछे तो आपका मलेरिया होता है, बाकी टर्शन होता है बाकियों से। नेक्स्ट है जी yellow fever is transmitted by, तो फिर वही सवाल है, येलो फीवर किससे होता है, आपका जो फीमेल लेडीज़ होती है उससे होता है। नेक्स्ट है आपका which of the following yellow, which of the following statement is correct about the harmful insect. तो भैया कौन सा जो आपके जो है हार्मफुल इंसेक्ट, आ, करेक्ट है उसके लिए, जैसे सीसी फ्लाई लिखा है कालाजार को फैलाती है, तो भाई सीसी फ्लाई कालाजार नहीं फैलाती है, तो आपका ये गलत हो गया है। नेक्स्ट है सैंड फ्लाई स्लीपिंग सिकनेस करती है, ये भी गलत हो गया है। Trichonympha symbiotic protozoa is found in the gut of termite, यही सही है आपका। अब आपको मैं एक बात बताता हूँ, देखो इस एक लाइन में कई सारे सवाल हैं। एक तो आपको पता होना चाहिए कि ट्राइकोनिम्फा जो एक प्रोटोजोआ है, दूसरी बात आपको पता होना चाहिए कि ये टर्माइट की गट में होता है, तीसरी बात आपको पता होनी चाहिए सिम्बायोंट है, और ये सबसे इंपॉर्टेंट सवाल इसका ये है कि ये सिम्बायोंट है, मतलब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, ये नहीं है कि ट्राइकोनिम्फा टर्माइट या दीमक की गट में रहता है और वहाँ पर आपका क्या करता है कि एंजाइम बनाने में मदद करता है जो कि सेल्यूलेज होता है, जिससे कि आपकी दीमक लकड़ी को खा लेती है। तो ये ध्यान रखना है, सिम्बायोटिक है।
नेक्स्ट है vector of elephantiasis disease. Elephantiasis का वेक्टर क्यूलेक्स मॉस्किटो होता है, आपको पता ही है। तो सॉरी, यहाँ अच्छा अलग से सवाल था, इन्फेक्टेड क्यूलेक्स मॉस्किटो होगा क्योंकि इन्फेक्शन है, इन्फेक्टेड तो मतलब इन्फेक्टेड ही आएगा अगर इन्फेक्शन कर रहा है तो। नेक्स्ट है which of the following act as a vector for Trypanosoma gambiense, तो वही सवाल है, गैम्बियंस के लिए ग्लोजिना पेल्पिलिस होता है। Which of the following species of Plasmodium cause malignant tertian, देखो मैलिग्नेंट अगर पूछ लिया है तो आपको ध्यान रखना है पेलिस फाल्सीपेरम की बात हो रही है, मतलब मार देने वाला टाइप का ये पूछते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि ये फैल्सीपेरम है। Sand fly transmit the pathogen of, sand fly किसका पैथोजन ट्रांसमिट करते हैं, मैंने अभी बताया था आपको कालाजार, इसका नाम भी पता होना चाहिए फ्लियोबोटोमस, फ्लियोबोटोमस। नेक्स्ट है जी Wuchereria cause the filariasis as a result of the Wuchereria जो है वो फाइलेरियसिस कोज करता है, तो ध्यान रखना जी वो लिम्फ ग्लैंड को ब्लॉक कर देता है, ठीक है ना, और वहाँ पर आपका फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है बहुत ज़्यादा। कालाजार किससे होता है सबको पता है, कालाजार किससे होता है सबको पता है, ये इसका नाम देना चाहिए था लेशमैनिया डोनोवनी। कालाजार ही ट्रांसमिटेड बाय the, फिर से वो सवाल आ गया, देखो फ्लियोबोटोमस आप नाम याद रखोगे, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 137, कालाजार किससे फैलता है? फ्लियोबोटोमस से फैलता है। वेक्टर ऑफ कालाजार पता है फ्लियोबोटोमस है। Kala-azar is caused by the sand fly. Microfilariae कहाँ किसका लार्वा होता है आपका? उसका होता है जो आपके वुचेरिया का होता है, उसका लार्वा बोलते हैं माइक्रोफाइलेरी। और ये कहाँ रहते हैं? रात्रि में। देखो इस तरह का सवाल आपने देखा होगा इस बार पेपर में ज़रूर, रात में ये कहाँ होते हैं? तो भैया पेरिफेरल वेसल्स पर होते हैं। ये सवाल आया था ना पेपर में, अभी पीजीटी में आया था ये सवाल, इसी तरह का सवाल था, तो इसी के कर, कर देते हैं आप, अगर इसको पढ़ते तो कर सकते थे, ठीक है ना। तो ये बाहर होते हैं रात में, क्योंकि यार रात को उठाया जाता है इनको वहाँ से, और जो मच्छर होते हैं फिर वो दूसरों में पहुँचाते हैं। आगे लिखा है Glossina palpalis is the zoological name of, फिर से वही सवाल है, सीसी फ्लाई का नाम होता है, ये असर्शन रीजन दिया गया है, छोड़ देते हैं। नेक्स्ट है स्पॉन्जेस are, sponge आपके क्या होते हैं? तो स्पॉन्ज आपके डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक आपके प्लेटीहेलमिन्थीस से शुरू होंगे। यहाँ लिखा है in which the type of the canal system of sponge the spongocoel is lined by the choanocyte. तो सबको पता है कि एस्कोन टाइप का जो आपका आ, सबसे पहले टाइप का सबसे पहले टाइप का आपका कैनाल सिस्टम है, इसमें आपकी स्पॉन्जोसील जो है वो कोएनोसाइट से लाइंड होती है। फ्लैजिलेटेड सेल्स होती हैं, यही आपकी वाटर करंट बनाने में मदद करती होती हैं। Amphiblastula larva is found in the life cycle of the amphiblastula larva किसकी लाइफ साइकिल में होता है? तो स्पॉन्जेस की लाइफ साइकिल में आपका एम्पीब्लास्टुला लार्वा मिलता होता है। फिर जो the following animal is sponge, तो कौन से आपके एनिमल स्पॉन्ज है? तो ये दोनों नाम याद रखना। देखो ये थोड़ा टफ सा नाम है ना, तो ये आपके याद नहीं रहेगा, इसलिए मैंने इसको मार्क किया हुआ है, ठीक है ना। इसको थोड़ा लिखना ना कहीं पे कि हेलिसर्कान, हेलिसर्कान ऑस्करेला आपका जो है वो स्पॉन्जेस हैं। लिखा है of the following spicules are found in, तो यार ध्यान रखना स्पिक्यूल्स जो है वो आपके किस किस में मिलते होते हैं। स्पिक्यूल आपके स्पॉन्जिया में मिलते होते हैं और स्पिक्यूल्स आपके यूप्लेक्टेला में मिलते हैं। हर्डमानिया आपका वहाँ पे आएगा आगे जा करके, तो ये तो मतलब यूरोकोर्डेट है तो वो इसमें तो होंगे नहीं। Which of the following sponge has a skeleton of spongin fibre, तो ध्यान रखना वो आपका चलीना है। ये सवाल बहुत बार आया होता है पेपर में, इसको थोड़ा नोट कर लेना अच्छे से ना। चलीना जो है इसमें आपके मिलते हैं spongin fibre. Which of the following sponge lack spicule but has skeleton of spongy fibre, तो भाई ध्यान रखो इन्होंने लिखा है कि भाई कौन सा आपका जो which of the following sponge lack spicules but has skeleton of spongin fibre. यहाँ लिखा है Spongia but not Phyllospongia, Phyllospongia but not Spongia, both A and B, none of the above. तो दो पहले वाले दोनों थे आपके, दोनों के दोनों आपके ऐसे ही हैं जैसे सवाल में पूछे गए हैं। नेक्स्ट है जी बोथ बाथ स्पंज को कहते हैं, तो सबको पता होता है यूस्पोंजिया को बाथ स्पंज कहते हैं। Which of the following type of cells store reserve food in sponge, कौन सी सेल्स जो होती हैं वो रिजर्व फूड स्टोर करती हैं, तो सबको पता होना चाहिए यार, ये सब पता होना चाहिए। इसकी जो सेल्स होती हैं पोरीफेरा की, उनको जरा याद कर लेना आप। पिनाकोसाइट क्या करते हैं, कोनोसाइट क्या करते हैं, ट्रोफोसाइट क्या करते हैं, थीसोसाइट, अमीबोसाइट, आर्कियोसाइट, ये क्या करती होती हैं। तो यहाँ पर ये सवाल है फूड स्टोर करने वाले क्या कहते हैं, तो थीसोसाइट्स कहते हैं, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट है which sponge detrimental to the pearl industry, तो सबको पता होता है ये पर्ल इंडस्ट्री में कौन सा यूज होता है, ये ये आपका क्लियोना यूज होता है। Blastopore give rise to, blastopore से देखो यार ऐसा है कुछ जगह पर एनस बनता है, कुछ जगह पर मुख बनता है। तो भैया देखो ऐसा है जो आपके लोअर होते हैं उनमें बनता है माउथ, और जो इकाइनोडर्मेटा के बाद वाले होते हैं ड्यूटेरोस्टोमिया उनको बोलते हैं, वहाँ बनता है आपका एनस। तो यहाँ एनस तो दिया नहीं गया था, तो भैया माउथ ही इसका आंसर होगा। नेक्स्ट है which cell are found in the sponges, तो स्पॉन्जेज में आपकी कोएनोसाइट्स मिलती होती हैं, इनको याद कर लेना। एग्जाम्पल ऑफ फाइलम पोरीफेरा का एग्जाम्पल कौन सा है, तो भाई देखो ओबेलिया नहीं है, फेसियोला नहीं है, साइकोन है, सीधा सीधा। नेक्स्ट है मीजो हिल, ये मीजो हिल भी आपका कहाँ मिलता है, पोरीफेरा में मिलता होता है, मतलब टिश्यू भरा होता है जो बीच में, जो आपके एक्टोडर्म और एक्टोडर्म और एंडोडर्म होती है उनके बीच में भरा रहता है, that is the mesohyl. In which the canal system spongocoel line by the choano, तो ये सिंपल वाली की बात हो रही है, एस्कनॉइड टाइप में आपका कोएनोसाइट से लाइंड होती है। Which of the following is not a sponge, कौन स्पॉन्ज नहीं है, तो प्रोटेरोस्पॉन्जिया जो है वो एक कनेक्टिंग लिंक है भैया, वो आपका स्पॉन्ज नहीं होता। The fresh water sponge is, fresh water sponge जो है उसका एग्जाम्पल कौन सा है, तो स्पॉन्जिला जो है वो आपका फ्रेश वाटर स्पॉन्ज का एग्जाम्पल है। Free swimming larva of some sponge is known as, तो सबको पता होता है पैरेन्काइमोला होता है फ्री स्विमिंग। देखो यार फ्री स्विमिंग पूछा तो प्लीज़ ये याद कर लेना, पैरेन्काइमोला जो है वो फ्री, फ्री, फ्री स्विमिंग लार्वा है। बाकी बाइपेनेरिया ये लार्वा आपका इकाइनोडर्मेटा का है, ट्रोकोफोर आपका अलग है, और वेलिगर आपका मोलस्का में आता है शायद से। Type of canal system found in the Leucosolenia is, तो ल्यूकोसोलिनिया में कौन सा टाइप का मिलता है, देखो यार ल्यूकोसोलिनिया में आपका ल्यूकोन नहीं लगाना है, साइस्कोन टाइप लगाना है। सबसे सिंपल सबसे पहला आपका एस्कोन टाइप होता है जो कि ल्यूकोसोलिनिया में मिलता होता है। नेक्स्ट है in sponges which one of the following amoebocytes is modified for the storing food granule. तो भाई देखो अमीबोसाइट जो आपकी कुछ भी बन जाती हैं, ये जो कि आपकी कुछ भी बन सकती है, मतलब इनके अंदर क्या होता है आपकी टोटीपोटेंसी होती है, टोटीपोटेंट सेल होती हैं, तो ये आपकी कुछ भी बन सकती है, तो ये फूड स्टोर करने के लिए थीसोसाइट बन जाती हैं। टोटीपोटेंट सेल जो स्पॉन्जेस में होती हैं उनको क्या कहते हैं, तो यहाँ पर देखो आर्कियोसाइट्स उनको कहते हैं। ये सवाल आया था आपका इस बार भी पेपर में, पता नहीं इन्होंने आंसर कौन सा माना था, अमीबोसाइट माना था कि आपका आर्कियोसाइट माना था। नेक्स्ट है जी question number 164, type of spicules found in the gemmules of the Spongilla are, तो कौन से कौन से जो आपके स्पिक्यूल्स हैं जो कि जेम्यूल Sorry, type of spicule found in the gemmule of the Spongilla. Spongilla के जेम्यूल में कौन से स्पिक्यूल मिलते हैं? मोनो एक्सोन टाइप के मिलते हैं। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, थोड़ा सा मैंने इसको मार्क किया है आपके लिए, ज़रूर इसको लिख लेना, नोट कर लेना, ये आ सकता है। नेक्स्ट है leucon type of canal system is found in. तो ल्यूकोन टाइप फिर से मैंने बताया ये आपका सिंपल होता है, सॉरी सिंपल नहीं होता, ये एडवांस होता है। तो एडवांस आपका कहाँ मिलता है? स्पॉन्जिला में मिलता है। रैगोन टाइप भी इसके नाम पर कभी-कभी आ जाएगा, ध्यान रखना, रैगोन टाइप भी कहते हैं। स्पॉन्जेस प्रोसोपाइल का मतलब क्या होता है? प्रोसोपाइल आपका क्या होता है? तो भैया देखिए, अगर स्पॉन्ज का आप कैनाल सिस्टम पढ़ोगे तो वहाँ पढ़ोगे कि छोटी सी कैनाल होती है जो कि इनकरेंट कैनाल और रेडियल कैनाल को कनेक्ट करती है। और ये लाइन आपको डायरेक्ट याद करनी पड़ेगी कि इनकरेंट कैनाल और रेडियल कैनाल के बीच में आपका पी होता है। इसके बाद अगर रेडियल कैनाल से आगे जाओगे तो वहाँ आपका एपोपाइल होता है। तो दो, दो चीज़ें हैं, प्रोसोपाइल, एपोपाइल। तो एपोपाइल आगे मिलेगा, आप अगर पढ़ोगे तो वहाँ मिल जाएगा आपको। नेक्स्ट है जी द टर्म ओस्टिया। ओस्टिया क्या होता है? तो पोरीफेरा में जो छेद होते हैं वो ओस्टिया होते हैं। The sponge were classified with the plant till the discovery of circulation of water through the body, पता है। The fertilization is sponges occurs in, तो भैया स्पॉन्जेस में फर्टिलाइजेशन आपका कैसा होता है ध्यान रखना, इंटरनली होता है मेसेनकाइम के अंदर। मेसेनकाइम फिर से आपको ध्यान रखना है, मेसेनकाइम वो है जो आपका टिश्यू भरा रहता है किसके बीच में, जो आपका एक्टोडर्म और एंडोडर्म की जो लेयर होती है उनके बीच में भरा रहता है, that is mesenchyme. And which of the following features is universally present in all sponge. तो सभी स्पॉन्ज में कौन सी फीचर्स मिलती होती हैं? तो प्रेजेंस ऑफ स्पॉन्जोसील होना, स्पॉन्जोसील कैविटी का पाया जाना, ये सभी स्पॉन्जेस की फीचर होती है। Which of the following cell type is capable of giving rise to other type, फिर से वही सवाल है, ध्यान रखना, आर्कियोसाइट ही इसका आंसर बोर्ड को मानना चाहिए था, यही इसका आंसर है, तो यही ध्यान रखना, ये टोटीपोटेंट सेल होती हैं जो कुछ भी कन्वर्ट हो जाती हैं। नेक्स्ट है paragastric activity, another name for paragastric activity किसके लिए नाम है? तो स्पॉन्जोसील के लिए आपका नाम होता है पैरागैस्ट्रिक एक्टिविटी। नेक्स्ट है जी spicules in sponges formed by the choanocytes. Spicules in sponges are formed by, तो स्पिक्यूल कौन बनाता है भैया? देखो स्क्लेरोब्लास्ट बनाती होती हैं, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। मायोसाइट्स मतलब, मायोसाइट मतलब मसल्स के लिए होता है यहाँ पर नाम, तो स्क्लेरोब्लास्ट है, इंपॉर्टेंट सवाल है, याद कर लेना। The diameter of ostia in sponge is regulated by, देखो फिर से आगे मैं सवाल में जो बोल रहा था ना मसल्स के लिए, तो डायमीटर ऑफ ओस्टिया का जो कंट्रोल करने के लिए होता है वो आपके मायोसाइट्स होती हैं, मायो मतलब मसल, ऐसे करके आप याद कर सकते हो। नेक्स्ट है flagellated cell in sponge are called as, sponges की फ्लैजिलेटेड सेल्स को क्या बोलते हैं? तो भाई ध्यान रखना कोएनोसाइट्स बोलते हैं। फ्लैजिला वर्ड को आप बहुत अच्छे से ध्यान कर लेना, इसी के नाम पे सवाल आएगा। मैच करना है, वी विल टेक टाइम, तो भैया मैच करने में टाइम ख़राब नहीं करेंगे, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है जी आपका in sponges, in sponges the diameter of ostia, फिर से वही सवाल है, मायोसाइट्स जो होती हैं वो कंट्रोल करती होती हैं। Which of the following is the correct sequence of descending hierarchical taxa when classifying sycon, तो ध्यान रखना भैया साइकोन जो होते हैं वो आपके यही इंपॉर्टेंट सवाल है भाई। पैराजोआ, पोरीफेरा, कैलकेरिया होते हैं, मतलब कैलकेरियस स्केलेटन इनका मिलता है, तो प्लीज़ यार ये ध्यान कर लेना, तो इंपॉर्टेंट है। कैलकेरिया, हेक्सेक्निलिडा और डेमोस्पोंजिया तीन ही तरह के होते हैं, तो यहाँ कैलकेरिया मिलता है आपका किसमें, साइकोन में। इन स्पॉन्जेस प्रोसोपाइल, फिर से वही सवाल है, तो आप देख ही लोगे।
Sponges can be distinguished by the presence of, तो आपको पता ही है क्योनोसाइट्स होती हैं। स्पिक्यूल कौन बनाता होता है, फिर से वही सवाल है, स्क्लेरोब्लास्ट बनाती है। Principal cell type present in the body of the Leucosolenia, तो भैया ल्यूकोसोलिनिया जो होते हैं आपका, उसमें कौन कौन सी सेल मिलती होती है, इतना बड़ा सवाल है। Pinacocyte, porocyte, choanocyte, amoebocyte, pinacocyte, choanocyte, amoebocyte, nephrocyte, nephrocyte तो काट दो, कोएनोसाइट, नर्व सेल, अमीबोसाइट ये भी काट दो, तो पहला ही होगा इसका ऑप्शन ना ए ही। मुझे लग रहा है ये चौथा पढ़ लेते हैं, चौथे में भी नेफ्रोसाइट है तो ए ही ऑप्शन होगा, तो नेफ्रोसाइट नहीं होती है, तो आपको याद ही होंगी जो जो सेल होंगी उसमें देख लेना, उसको याद कर लेना। Which of the following type of cell reserve food in sponge, तो वही थीसोसाइट, फिर से वही ध्यान रख लेना। फर्टिलाइजेशन इन साइकोन जो है वो फर्टिलाइजेशन साइकोन में कैस कहाँ होता है, तो ध्यान रखना वही होगा, internally in the spongocoel. And asconoid canal system ये सबसे सिंपल टाइप का होता है, ल्यूकोसोलिनियम पाया जाता है। And internal fertilization occurs in फिर साइकोन में होता है। And the holoblastula of Sycon is called as amphiblastula. ये सवाल आपको पता ही है, लार्वा के नाम पूछते हैं तो भी याद रखना है, एम्फीब्लास्टुला, पैरेन्काइमुला दो लार्वा होते हैं, ये फ्री, ये आपका एम्फीब्लास्टुला भी आपका लार्वा ही होता है एक तरह का। स्पिक्यूल्स कहाँ मिलते होते हैं, तो साइकोन में, साइकोन आपका कैलकेरियस है, यूस्पोंजिया हर्डमानिया नहीं होगा, तो यूस्पोंजिया यहाँ से इसका आंसर होगा। एक सेकेंड ना, तो पीछे देखते हैं क्या था ऑप्शन, हर्डमानिया एंड साइकोन। तो यार स्पिक्यूल्स पर पूछा है ये, पर ये तो बताया नहीं उन्होंने स्पॉन्जिन के बने हुए स्पिक्यूल्स, तो स्पिक्यूल्स तो नॉर्मल तो आप हर्डमानिया में भी देख लोगे, साइकोन में भी देख लोगे। अगर ये स्पॉन्जिन के होते तो फिर ठीक है, फिर आपका क्या होता, केवल स्पॉन्जेस एग्जाम्पल होता, ठीक है ना। नेक्स्ट है जी choanocytes are found in, choanocytes आपकी कहाँ मिलती होती है, साइकोन में मिलती होती है यार, ये तो पता ही है। Green gland are excretory organ, तो यार ये ध्यान रखना, ये अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। ग्रीन ग्लैंड कहाँ मिलती है, प्रोन में मिलती है, क्रस्टेशियंस में मिलती है। अगले अगर ये ऐसे भी पूछते हैं कि क्रस्टेशियंस में मिलती है तो वो आप ध्यान रखोगे, प्रॉन क्रस्टेशियंस में आता है। नेक्स्ट है जी the fertilization of Sycon is takes place in, fertilization of Sycons कहाँ होता है, तो वही स्पॉन्जोसील में होता है, within the choanocyte. Which of the following is coelenterate, कौन सिलेंट्रेटा है, तो सी फैन का नाम होता है आपका, sea pen, pennatula, sea fan, Gorgonia इसका नाम है, ध्यान रखना, गोर्गोनिया इसको बोलते हैं, तो ये कई बार उस नाम से पूछते हैं गोर्गोनिया के। And Olynthus stage seen the development of Olynthus stage आपको कहाँ देखने को मिलेगी भाई, ओलिंथस स्टेज आपको साइकोन में देखने को मिलेगी। And study the following statement, इनको पढ़िएगा, अरे कहाँ चले गए, इनको पढ़िएगा स्टेटमेंट को, ये क्या करना है इसका आंसर देना है एडमेजिया के लिए। ओके, तो भाई यहाँ लिखा है the it is a parasite, it is an example of commensalism. तो सीधा बात है, कमेंसलिज्म मतलब सही हो गया ये तो बात, कमेंसलिज्म का एग्जाम्पल तो एडम्सिया है। It is called sea anemone, बिल्कुल सही हो गया ये भी। It is called hermit crab, तो ये तो गलत हो गया। तो आपका दो, दो और तीन बीच वाले जो पॉइंट है यही आपके सही हैं दोनों के दोनों, तो आंसर आपका होगा बी।
ये मैच करना है फिर से, इसको छोड़ देते हैं, it will take time. Next है जी, which of the following animal is pelagic. तो भाई पेलाजिक एनिमल कौन सा होता है? तो भाई ध्यान रखोगे आप जो है आपका जो नोक्टिलुका है ये और फाइजेलिया जो है ये आपके दोनों के दोनों पेलाजिक होते हैं। नोक्टिलुका आपका शायद से उसमें आता है जो आपके चमक पैदा करते होते हैं डाइनोफ्लैजिलेट में, ठीक है। Scientific name of sea fur, sea fur का नाम ओबेलिया है, तो ये दिया है यहाँ पर ओबेनिया ओबेलिया जेनिकुलेटा, सी इसका आंसर होगा, आपसे ध्यान रखोगे। Which of the following is not a coral reef, कौन कोरल रीफ नहीं है? तो यार देखो सीधी सीधी बात है, लगून जो है वो कोरल रीफ नहीं है। लगून आपका एक पानी से भरा हुआ एरिया है जिसको घेर के रखती है आपकी रीफ। तो लगून को घेरे हुए रीफ जो होती है that is called as atoll. Atoll reef जो है वो लगून को घेर के रखती है, ऐसा है। The scientific name red coral का नाम आपका क्या है? कोरेलियम है। मूंगा इसकी अंगूठी पहनते हैं सोने में लोग, that is the corallium. तो ये सवाल आता है। Next and the last for the today, that is the velarium is the structure associated with the Aurelia. Velarium एक स्ट्रक्चर है जो कि आपकी ओरेलिया के साथ में एसोसिएटेड होती है। वो क्या होती है तो ध्यान रखना, ये लाइन बार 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 आपको पेपर में मिलती है रखी हुई। Unlike true velum of the hydrozoans medusa it contain endodermal cell. सीधा सीधा यार ध्यान रखना, पूरी लाइन एकदम लाइन से नोट कर लो। Velarium is a structure associated with the Aurelia के साथ जुड़ी होती है, and unlike true velum of the hydrozoa के से अलग medusa it is contain endodermal cell, इसमें एंडोडर्मल सेल्स पाई जाती हैं। तो ये नोट कंटेन एंडोडर्मल सेल, ये काट देना होता है हमेशा ही, ज़्यादातर इसका सवाल यही आता है, पूरी लाइन आपकी लिखी हुई ऐसी आएगी, ठीक है ना। तो यार ये थे आज के सौ सवाल। इसके बाद के सौ सवाल के लिए आप चैनल को करना सब्सक्राइब, और भाई आपको ये सवाल मिलते रहेंगे आपको यहाँ पर वीडियोस में, जो कि आपकी मदद करेंगे बहुत ज़्यादा। इसमें से एक दो सवाल आ ही जाता है, ऐसा नहीं है कुछ भी नहीं आता है। तो आपको कहीं पे ऑप्शन, कहीं के क्वेश्चन कुछ मिल जाता है, तो आपका लगातार जुड़े रहना हमारे साथ में, चीज़ें आपको साथ साथ मिलती रहेंगी। भाई देखो ऐसा है, मैं बहुत बिजी रहता हूँ तो कई बार कुछ चीज़ें नहीं कर पाता हूँ, सोचता तो हूँ पर कर नहीं पाता हूँ। कोशिश करूँगा लगातार आपके लिए कुछ काम करता रहूँ, ठीक है ना। तो आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।